सो वेलकम दोस्तों to this new video and इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ कि एटम फैमिली होती क्या है। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर एक वेबसाइट बनाई है, ठीक है। इसका बेसिक लुक थोड़ा सा ऐसा दिखता है, ओके। एंड अब आप देख सकते हो कि ये मतलब कि कुछ ऐसे दिखती है। अगर मैं आपको दिखाऊँ, मैं यहाँ पर कुछ भी डालता हूँ न्यू टू डू, ठीक है, मैं यहाँ पर डालता हूँ तो आप देखो कि कुछ ऐसे टू डूज बने आ रहे हैं और मैं इसको भी एडिट कर सकता हूँ, ठीक है। और जितना भी इसका कोड है ना, मतलब कि जितना भी मैंने इसका कोड बनाया है उसको मैंने गिटहब पे डाल दिया है। तो गिटहब, यप, आप यहाँ पर जाकर देख सकते हो उसको, ठीक है। तो ये, आप मेरे यहाँ पर आना और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगा। तो आप यहाँ पर देख पाओगे एटम फैमिली ट्यूटोरियल, और आप इसको एक बार कॉपी कर लेना, मतलब जितना भी ये कोड है इसको आप कॉपी कर लेना और आपको ऐसी सी एक वेबसाइट दिख जाएगी, ठीक है। अब बात ये आती है कि भाई देखो मैंने यहाँ पर क्या किया हुआ है, बट मैं आपको सिंपल से एक लॉजिक बता देता हूँ। मैंने यहाँ पर सबसे पहले तो एक फॉर्म बनाया जिसमें मैं क्या कर रहा हूँ, एक हैंडल सबमिट का मैंने यहाँ पर बटन बना दिया, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पर एटम बनाई, एटम में मैंने टू डू लिस्ट बनाई, ठीक है। टू डू लिस्ट में मैंने डिफ़ॉल्ट एक अर्रे पास कर दी और यहाँ पर टू डू ऐसे पास कर दिया, ठीक है। अब इसके बाद मैंने किया क्या, यहाँ पर मैंने टू डूज मंगवा ली अपने इस एटम से और वहाँ पर मैंने एक मैप का फंक्शनलिटी यूज़ कर दी। ये देखो मैंने मैप यूज़ कर रखा है ना, और उसके बाद मैंने यहाँ पर एक टू डू का वो कंपोनेंट बनाया और यहाँ पर सब कुछ डाल दिया। यहाँ से मुझको आईडी पास हो रही है, ठीक है, प्रॉप्स में से। और यहाँ पर मैंने एक सिलेक्टर बनाया, और अगर आपने मेरी सिलेक्टर वाली वीडियो पहले देख रखी है तो आपको पता लग जाएगा कि मैंने यहाँ पर मतलब कौन सा कोड लिखा हुआ है, ठीक है। तो अगर आपको ज़्यादा इंटरेस्ट है सिलेक्टर्स को, मतलब सिलेक्टर फैमिली का मैंने यहाँ पर यूज़ किया है, तो अगर उसको आप पिछली वीडियो मेरी देख सकते हैं, वहाँ से आपको पता लग जाएगा कि मैंने यहाँ पर कौन सा कोड लिखा है, ठीक है। अब हो क्या रहा है कि देखो अब प्रॉब्लम क्या आती है एटम्स में। जैसे आप देख सकते हो कि यहाँ पर अगर मैं इसको चेंज करूँ ना तो बताऊँ प्रॉब्लम क्या होगी। ये जितने भी मेरे एट मतलब इनपुट है ना, ये वाली, ये वाली, ये वाली, ये सब की सब री रेंडर हो रही है, मतलब कि दोबारा बन रही है। लेकिन हमें ये परफॉर्मेंस इसलिए लग रहा है क्योंकि अब मतलब ये बहुत ज़्यादा कम इनपुट्स है। मतलब अगर मैं ऐसे बहुत सारे डाल दूँ, ठीक है, और अगर अब इसको ट्राई करने की कोशिश करूँ तो थोड़ा सा ये ज़्यादा रैम खाएगा मेरी कंप्यूटर की, ठीक है, मेरी कंप्यूटर की थोड़ी सी ज़्यादा पावर खाएगा। अगर लेकिन ये तो बहुत ज़्यादा कम कंपोनेंट्स है, कहीं कहीं वेबसाइट्स में तो हज़ार, दो हज़ार, तीन लाख, चार लाख कंपोनेंट्स होते हैं। तो आप सोचो अगर एक चीज़ को मैंने चेंज किया और बाकी सारी चीज़ें भी उसके साथ चेंज हो रही है तो ये तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम होगी, ठीक है ना। मतलब मैंने इसको से इसको चेंज किया तो ये क्यों चेंज हो रही है। लेकिन रिक्वायर क्या कहता है कि भाई देखो सिंपल सी बात है, अगर आपने इसको चेंज किया, बेसिकली मैं इसी को तो चेंज कर रहा हूँ ना, टू डू लिस्ट आइटम को, आप अगर आपने इसको चेंज किया ना तो पूरी की पूरी जितनी भी इनपुट्स इसको यूज़ कर रही है इस एटम को, वो सारे री रेंडर हो जाएंगी। लेकिन इस प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए हम एटम फैमिली का यूज़ करते हैं ताकि हम स्पेसिफिकली एक एटम को चेंज कर पाए, ना कि पूरी की पूरी लिस्ट को। तो यहाँ पर मैं आपको एक कोड दिखा देता हूँ, ठीक है। सबसे पहले आपको मैं बता देता हूँ कि यहाँ पर हम इसको अप्लाई कैसे करने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पर टू डू एटम फैमिली लिखा है, ठीक है, टू एटम फैमिली में लिख देता हूँ।
ठीक है। और यहाँ पर मैं इसको एक टाइप भी पास कर देता हूँ जो कि मेरी होगी टू do. To do मैंने यहाँ पर पास कर दी और टू do मेरी यहाँ से आ, हो जाएगी, ठीक है। और हाँ, तो मुझे इसके बाद एक और चीज़ लिखनी थी जो कि है मेरी नंबर। हाँ, तो अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर की की तो मेरी यहाँ पर आ जाएगी। अब डिफ़ॉल्ट, डिफ़ॉल्ट में मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ पर रखना है टाइटल, ठीक है। टाइटल में मैंने ये रखा, आईडी में मैंने रखा अनडिफाइंड, ठीक है। तो टाइटी टाइटल अनडिफाइंड मुझे यहाँ पर भी रखना पड़ेगा, ओके अनडिफाइंड। तो आप देखोगे मेरे यहाँ पर भी थोड़ा सा एक आ, रुको इश्यू आ गया, तो मैं उसको भी ठीक कर देता हूँ, तो आपको पक्का अच्छे से पता लग जाएगा। तो जैसे देखो मेरी सारी चीज़ें काम कर रही हैं, ठीक है ना। लेकिन अब मैं आपको बताता हूँ कि मैं एक वहाँ पर लॉजिक क्या लगाने वाला हूँ। तो मैं लॉजिक बड़ा सिंपल सा लगाऊंगा कि देखो ये जो मेरे टू do atom है ना, जब मैं एक नया एटम बनाऊँ, मतलब जब भी मैं एक नया to do list to do बनाऊँ, तो होना क्या चाहिए कि इसमें मतलब ये मैं स्पेसिफिक टू do में ये चीज़ों को भर दूंगा। अब मैं आपको समझा देता हूँ कि मैं बोल क्या रहा हूँ। तो सबसे पहले तो इसमें कमेंट कर देता हूँ मैं इसको, ठीक है। और यहाँ पर मुझे क्या बनाना है कि मेरे पास कितने ज़्यादा टू डूज़ हैं उनका मुझे रिकॉर्ड भी तो रखना है ना कि भाई इस आदमी ने ये टू do बना लिया है, तो ठीक है। तो उसके लिए रिकॉर्ड कैसे रखते हैं उसका, to do IDs atom, atom, ठीक है। यहाँ पर आप डाल सकते हो नंबर, इसकी अर्रे बनाने वाले हैं हम, ठीक है। किधर गया ये, हाँ, इसके लिख दो आप to do IDs, okay, to do IDs default ये रख दो। अब मैं यहाँ पर बड़ा सिंपल सा लॉजिक करूँगा, जब भी मेरा यूज़र इनपुट पे दबाता है, मतलब कि नया टू do add करता है, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर वन पास करूँगा, फिर टू पास करूँगा, ऐसे हो जाएगा, ठीक है नहीं है, ऐसे ऐसे ऐसे। और जब भी मेरे को कोई एटम चाहिए होगा तो मैं क्या करूँगा, वन पास करूँगा इधर, ठीक है, इस एटम में, एटम फैमिली में, और एटम फैमिली से मुझे वो स्पेसिफिक टू do मिल जाएगा जिसको मैं चेंज कर सकता हूँ। तो मतलब कि जो मेरी ये ये जो मैंने लिखा है कोड, ठीक है, सिलेक्टर्स का, मैं इसको डिलीट भी कर सकता हूँ इवन, ठीक है, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। आप अगर इसको डिलीट कर देंगे तो कोई भी असर आपके पास नहीं पड़ने वाला। एंड अगर मैं यहाँ पर जा यहाँ पर जाऊँ, अब मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ, मैं सारे के सारे कोड को हटा देता हूँ और आपके सामने एक नया कोड लेके आता हूँ, ठीक है। अब आप देखना, आ, अच्छा हैंडल सबमिट है ना, और इसको भी मैं हटा देता हूँ। सबसे पहले तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर दो तीन कंपोनेंट्स ले आता हूँ, कॉन्स्ट, ठीक है। रुको मुझे अपनी दूसरी स्क्रीन में भी देखने दीजिए। हाँ, तो यहाँ पर मैं आपको एक नया चीज़ दिखाने वाला हूँ, ठीक है, जिसका हम बोलते हैं रिक्वायर कॉल बैक, ठीक है। तो यहाँ पर लिखूँगा to do list, okay, IDs list, IDs, IDs, okay, to do यहाँ पर हम जब हम नेम लिखते हैं तो ऐसा नेम लिखना जाकि आपको बाद में भी याद रहे कि हाँ मैंने कुछ ऐसा से लिखा था, ठीक है। अ, तो यहाँ पर हम क्या रख सकते हैं, टू डूज आईडीज़ लिस्ट। तो अगर मैं कुछ ऐसा रखूँ, ओके, इसका मैंने नाम सेम रख दिया, तो हम इसको टू do IDs बोल देते हैं, ठीक है, टू do IDs बोल देते हैं, और इसको हम बोल देते हैं हाँ तो अब ये ठीक चल रहा है। कांट फाइंड नेम, ओके, इसको भी हमें ऐसे करना है। ओके, <laughs> थोड़ी प्रॉब्लम आ गई, टू do items. हाँ, तो काम हो चुका है हमारा ठीक, ठीक है। उसके बाद मुझे क्या मिला, टू डूज मिल गए, टू डूज की आईडीज़। अब यहाँ पर आप देखना कि मैं क्या करने वाला हूँ, ठीक है। इसको भी मैं पहले अनकमेंट कर देता हूँ, ओके। और मैं यहाँ पर चलता हूँ, यहाँ पर सबसे पहले तो एक फंक्शन बना लेता हूँ, हैंडल सबमिट इक्वल टू ये, और ये इसके अंदर मैं एक ये पास कर देता हूँ, ठीक है। आप देख सकते हो ये चीज़ पास कर दी मैंने, E dot E dot prevent default, prevent default, okay. ये हमारे पेज को रिलोड होने नहीं देगा। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर फॉर्म डेटा इक्वल टू यहाँ से ही उठा ले आता हूँ ताकि मैं आपका टाइम वेस्ट ना करूँ, तो मुझे इसको यहीं से उठा लेने दो। तो मुझे यहाँ पर देखो, मुझे यहाँ पर टाइटल भी मिल गया और मुझे यहाँ पर इनपुट का टाइटल मिल गया, ठीक है। अब मैं आपको एक लॉजिक दिखाता हूँ। मैं क्या करने वाला हूँ कि जब भी मेरा जो यूज़र है वो मतलब कि इस हैंडल सबमिट पे दबाए, ठीक है ना, इनपुट पे लिख के कुछ भी, जैसे मैं अगर फॉर एग्जांपल अगर मैं जाऊँ, मैं यहाँ पर कुछ भी लिखूँ, वन टू थ्री जो भी लिखूँ, ऐसा कुछ, तो मुझे क्या करना चाहिए कि सबसे पहले तो मुझे देखना है कि जो मेरी करंट आईडी है, मतलब कि मेरी जो टू डूज़ की आईडी है ना, कॉन्स्ट, मतलब कि जो मेरी टू डूज़ आईडी है, ये मेरे को एक लिस्ट दे रही है ना, लिस्ट, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर मेरे को एक लिस्ट मिल रही है। और बाय the way मैं इनको भी हटा दूँ वरना मेरे को बाद में एरर ना आ जाए। हाँ, तो मुझे एक लिस्ट मिल रही है और अब मैं आपसे पूछूं कि भाई ये जो लिस्ट है, मतलब कि ये जो लिस्ट है इसकी लेंथ कितनी होगी, तो आपको कि ज़ीरो है, है ना, तो सही बात है भाई ज़ीरो है। तो हम क्या रखेंगे यहाँ पर नेक्स्ट, मतलब कि next to do I D equal to to do I Ds atom, नहीं ये नहीं है, to do I to do I Ds dot length. अब मैंने यहाँ पर लॉजिक क्या लगाया कि मैं क्या करना चाहता हूँ कि जब भी मेरा जो यूज़र है वो नई टू do में जाए तो मेरा जो सेट टू do IDs है उसमें क्या हो, आ, सबसे पहले तो मेरा टू do IDs ही रहे, ठीक है, टू do IDs ही रहे, और उसी के साथ साथ अरे क्या हो रहा है, हाँ उसी के साथ साथ मुझे यहाँ पर नेक्स्ट टू do ID भी रख देनी है, ठीक है। तो आप देखोगे कुछ एरर आ रहा है, operator to do can't fit to do I D, okay हाँ तो शायद से हमें इसको <laughs> नंबर लिखना चाहिए था, नंबर।
सॉरी दोस्तों, मैंने यहाँ पर एक गलती कर दी, मैंने यहाँ पर वो तो डाल डाले ही नहीं ब्रैकेट्स <laughs> इसलिए वो गलत से कर रहा था। पता नहीं बड़ी सिली सी मिस्टेक कर दी मैंने। हाँ तो देखो जो यहाँ पर set to dos I D, उसके बाद मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, to dos I D I D इसको कर लेता हूँ और उसके बाद मैं E dot current target current target dot reset भी दबा देता हूँ ताकि हमारी जो इनपुट्स हैं वो रीसेट हो जाए, ठीक है। तो अब आप देखना, बड़ी सिंपल सी आपको चीज़ दिखाने वाला हूँ। इसको खोल लेते हैं, ठीक है, अपने टर्मिनल को। यहाँ पर देखते हैं, आप देखोगे यहाँ पर मेरे को क्या मिला, सेट टू डूज ज़ीरो, ठीक है। मैं यहाँ पर चलता हूँ, आप देखोगे ज़ीरो आ गया बीच में। अब आप देखोगे टन टन टन, आप देखोगे ज़ीरो वन आ गया। अब आप कहोगे इसका यूज़ क्या है, यूज़ तो बता दे। अब बताता हूँ इसका यूज़ क्या है, ठीक है। हम इसको यहाँ पर नहीं रखेंगे, बल्कि मैं यहाँ पर एक नया फंक्शन फंक्शन बनाऊंगा। उसमें मैं क्या करूँगा, कॉन्स्ट इंसर्ट टू do, ठीक है। एक बार ये समझ लो, उसके बाद आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि मैं कर क्या रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप एक हम फंक्शनैलिटी मिलती है, ओके, और यहाँ पर हम कोई भी अपना खुद का पैरामीटर पास कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर टाइटल पास करना चाहता हूँ, स्ट्रिंग पास करना चाहता हूँ, आईडी और नंबर, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ये पास कर देता हूँ, ओके। सेट तो हमें रिक्वायर उन्होंने दिया है, ये हमने खुद लिखा है, ठीक है, ये कस्टम है, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैं क्या करना चाहता हूँ, टू डूज, जैसे कि मैंने ऊपर लिखा था, आ, जैसे कि मैंने ऊपर लिखा था to dos, okay sorry sorry sorry, यहाँ पर मुझे सेट दबाना है, हाँ set to dos atom, okay. और uh, यहाँ पर मुझे क्या पास करना है, to dos at IDs, okay to dos, यहाँ पर रुकिए प्लीज़, हाँ तो यहाँ पर मुझे यहाँ पर ये रखना है, ठीक है। और उसके बाद मुझे क्या चाहिए, आईडी, कि भाई इसकी आईडी क्या होने वाली है, ओके ना, ठीक है ना, ये चीज़ है। उसके बाद मैं क्या करूँगा, set to do, to do atom family. अब यहाँ पर मैं एक पैरामीटर पास कर सकता हूँ, मैं कुछ ऐसे बोल सकता हूँ इसको, ठीक है ना। ये क्या करेगा, एक स्पेसिफिक टू do में जाएगा। टू do family का मतलब होता है जैसे सिलेक्टर फैमिली में क्या करते हैं, आप अपना एक पैरामीटर पास कर देते हो ना, वैसे आप टू do atom family में भी अपना एक पैरामीटर पास कर देते हो। इसलिए इतना आसान, मतलब इसलिए इतना ज़्यादा ये परफॉर्मेंट हो पाता है क्योंकि सिर्फ एक ही टू do को चेंज करता है। और टाइटल को मैं लिख देता हूँ टाइटल, ठीक है। अब आप देखना एक चीज़, और यहाँ पर मैं इसको बुला लेता हूँ, insert to do, insert to do, ठीक है। टाइटल तो हम यहाँ पर दे सकते हैं title equal to, wait a second, title title, यहाँ पर मैं क्या देख सकता हूँ, I D equal to next to to do I D. अब आप देखना uh, कि जो मेरे को टू do है <laughs> ये मेरे को थोड़ा सा एज ए स्ट्रिंग लिख दो इसको, ठीक है, एज ए स्ट्रिंग लिख दो। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं देखना टू डूज I D मंगाता हूँ, टू do I डीज़, ठीक है। तो चलिए चलते हैं अभी, और यहाँ पर चलता हूँ, नेम लिखता हूँ, दोबारा लिखता हूँ। तो यहाँ पर देखो तीन टू do मैंने ऐड की हुई हैं, तीन टू do add है मेरे पास, ठीक है, ये याद रखना है, तीन टू डूज मेरे पास एडेड है। अब मैं आपको क्या बताता हूँ, ठीक है, चलो इसको भी हम ओपन कर ही देते हैं इधर।
इसको भी मैं ओपन कर देता हूँ। ये ओह सॉरी, इसको मुझे ऐसे ओपन करना है, ठीक है। अभी जो टू do atoms है ना, टू do IDs लिख दूंगा इसको मैं, और यहाँ पर मुझे टू do लिख देना है एज नंबर, ठीक है। तो अब आप देखना, अगर मैं अपने अगर आपकी समझ में नहीं आ रहा ना कि मैं लिख के आ रहा हूँ, तो बस एक सिंपल सी चीज़ करो कि आप इसको प्रैक्टिस करने की कोशिश करो एटम्स फैमिली को, ठीक है। एटम फैमिली का सिर्फ ये मतलब होता है कि आप उसमें कोई पैरामीटर पास करके एक स्पेसिफिक टू do मतलब स्पेसिफिक एटम को चेंज कर सकते हो। लेकिन एटम में क्या होता है, अगर आप सिंपल एटम को चूज़ करते हो उसमें पूरा का पूरा एटम ही चेंज हो जाता है, मतलब पूरा का पूरा एटम चेंज हो रहा है तो सारे के सारे कंपोनेंट री रेंडर हो रहे हैं। लेकिन जब आप एटम फैमिली का यूज़ करते हो तो आप स्पेसिफिक पे जा सकते हो कि भाई मेरे को इस एटम को चेंज करना है, इस वैल्यू को चेंज करना है, ठीक है ना। जैसे फॉर एग्जांपल अगर फिग्मा को आपने यूज़ किया हो तो फिग्मा में भी यही चीज़ होती है कि अगर एक पोस्ट को मैं चेंज कर रहा हूँ तो बाकी सारी पोस्ट री रेंडर नहीं होंगी, बस वही पोस्ट री रेंडर होगी, ठीक है। तो मुझे इसको भी हटा देना है, ये मैंने रखा क्या हुआ है मुझे तो अभी तक पता नहीं लगा। हाँ, अ, इसको भी मैं हटा देता हूँ, ठीक है, इसको भी मैं हटा देता हूँ और इसको मैं थोड़ा चेंज कर देता हूँ, ठीक है। चलिए अब हम क्या करेंगे, कॉन्स्ट, कॉन्स्ट में आप देखना to do equal to use require, use require state. अब मुझे एटम को पास करना है, ये वाले एटम को, ठीक है ना, फैमिली को पास करना है। अच्छा, फैमिली हमारे से एक आईडी मांगती है, आईडी दे देते भाई, यहाँ से हमें मिल ही रही है ना आईडी। वैसे कुछ मांग रहा है, कैन not find, अच्छा इनपुट तो करना ही भूल गए। हाँ, अब आप देखना मैजिक, अब आप मैजिक देखना बस, ठीक है। चलिए मैजिक तो कुछ और ही हो गया। हाँ, पर state to do, to do is multiple times, okay sorry sorry sorry, यहाँ पर मैंने कुछ ना कुछ गलती की है। To do, to do item title doesn't exist on, okay sorry, यहाँ पर हमें सेट टू do भी तो बोलना था ना, सेट टू do, हाँ ठीक है। तो हाँ, अब आप देखना, अब आप चीज़ देखना, मैंने नेम लिखा, मेरे पास नेम आ गया, ठीक है, नेम आ गया, मैंने ये लिखा, मेरे पास ये भी आ गया, मैंने ये लिखा, मेरे पास ये भी आ गया। अब अगर मैं इस चीज़ को चेंज करूँ, ठीक है ना, अभी मैं चेंज नहीं कर सकता उसके फंक्शनलिटी, क्योंकि मैंने यहाँ पर इसको आ, ये कर रखा है, ठीक है, कॉमन डाउन कर रखा है। वरना आप देख सकते हो कि भाई अगर मैं सिर्फ इस इनपुट को चेंज करूँगा ना तो री रेंडर नहीं होंगे, मतलब कि जो कंप्यूटर है ना वो री रेंडर करता है चीज़ों को, ठीक है ना, जब भी कोई चीज़ चेंज होती है तो री रेंडर कर देता है पूरे के पूरे कंपोनेंट को। तो जो हमारा टू do वाला कंपोनेंट है इसको तो री रेंडर कर देगा, लेकिन सिर्फ वो इसी को करेगा। अगर हम एटम्स को यूज़ करते तो पूरी की पूरी वो लिस्ट को ही चेंज कर देता, जिसकी वजह से सारे के सारे कंपोनेंट्स री रेंडर हो जाते। अच्छा, लेकिन अब इसको कैसे चेंज करें भाई? इसको चेंज करने का भी बड़ा एक आसान सा तरीका है, मैं आपको बता देता हूँ। आपको करना ही है, सेट टू do हमने बोला तो हुआ ही है, ठीक है। आपको यहाँ जाना है, जाने के बाद आपको यहाँ पर टू do, to do लिख देना है। टू do में जा, जाने के बाद आपको टाइटल लिख देना, सॉरी सॉरी टाइटल नहीं, ये नहीं है, ये वैल्यू, अब आप देखोगे मैं इसको भी चेंज कर सकता हूँ। और आप बताऊँ एक चीज़ देखना कि जो बाकी की सारी चीज़ें हैं ना, ये री रेंडर नहीं होंगी। मतलब कि अगर मैं इसको चेंज कर रहा हूँ ना तो सिर्फ यही री रेंडर हो रहा है, ये वाला कंपोनेंट ब्लू ब्लू वाला, ठीक है, ये बाकी के कंपोनेंट्स री रेंडर नहीं हो रहे हैं। अभी री रेंडरिंग अगर आप एक थोड़े एडवांस लेवल पे जाएंगे, मतलब कि अगर आप ट्विटर बना रहे हैं अपना खुद का, ठीक है, तो आपको ये चीज़ समझ में आएगी कि भाई ये परफॉर्मेंस चाहिए होता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको फिग्मा दिखाऊं, फिग्मा किधर गया मेरा फिग्मा, हाँ फिग्मा, तो मैं आपको फिग्मा दिखा के एक आपको एग्जांपल बता देता हूँ, ठीक है। वैसे ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो गई है, लेकिन आपको समझ में आ जाएगा कि भाई हम एटम और एटम फैमिली के फ़र्क क्या होता है, हम उसको दोनों को यूज़ क्यों करते हैं, अलग अलग यूज़ केसेस कौन से हैं। अब देखो, जैसे कि मैंने अपने थंबनेल बनाया हुआ है, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल समझो मैं इसको चेंज कर देता हूँ रिक्वायल से रिकल, रिकल लिख दिया मैंने यहाँ पर, कुछ भी लिख दो आप यहाँ पर, ठीक है, मैंने लिख दिया। अब अगर मानो यहाँ पर अगर जो फिग्मा वाले हैं वो सोचो वो रिक्वायल यूज़ कर रहे हैं, अगर मैं यहाँ पर एटम को यूज़ करता तो होता कि अगर मैं इसको चेंज करता ना तो ये भी चेंज हो जाता, ये भी चेंज हो जाता, और यहाँ तो आप देखो इतने सारे कंपोनेंट भरे पड़े हैं, सारे चेंज हो जाते। लेकिन जो फिग्मा वाले हैं वो बड़े स्मार्ट इंजीनियर्स हैं, उन्होंने क्या किया, एटम फैमिली को यूज़ किया। उसमें होता ये है कि अगर मैं सिर्फ इस कंपोनेंट को चेंज कर रहा हूँ, इस वाले जो ये मेरी पोस्ट है इस वाले को चेंज कर रहा हूँ, तो सिर्फ यही री रेंडर हो रही है। मशीन को पावर लग रही है, जो ग्राफिक्स कार्ड की जो मेरी पावर लग रही है वो सिर्फ इसी चीज़ को बनाने में लग रही है, बाकी सारी चीज़ें तो पहले की जैसी थी वैसी ही हैं। क्यों? क्योंकि हम सिर्फ एक स्पेसिफिक एटम को चेंज कर रहे हैं। स्पेसिफिक वर्ड को याद कर लो, जब भी आपको बोला जाए ना एटम फैमिली को यूज़ करना है, सिलेक्टर फैमिली को यूज़ करना है, तो समझ जाओ एक स्पेसिफिक चेंज को चेंज करना है। जब भी आपको बोला जाए सिलेक्टर या एटम, तो समझ लो बहुत ज़्यादा मतलब कि एक सब पूरी की पूरी क्वान्टिटी को चेंज करना है, ठीक है ना। जब भी आपको कुछ स्पेसिफिक चीज़ करनी होती है तो आप एटम फैमिली का यूज़ करते हो, इतना मान लो। तो इस वीडियो को सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि इसकी मेरे को मतलब इस वीडियो को बनाने में मेरे बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है, बहुत ज़्यादा एरर आए हैं इसको, और ख़ुद पहले मैंने इसको सीखा, फिर आपके लिए इसको ईजी बना के लिख दिया, ठीक है ना। क्योंकि अगर आप खुद इसको सीखने जाते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन आ जाती है कि भाई एटम फैमिली है क्या। पर अगर आपको अभी भी कन्फ्यूजन है तो आप मेरे को डिस्कॉर्ड में पूछ सकते हैं, तो मैं आपको वहाँ पर बता दूंगा खुद ब खुद, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।